हाय एवरीवन, तो आज बात करेंगे Deepak fertilizer and petrochemicals limited की और इनका क्वार्टर वन का रिजल्ट आया 2024 का। और क्वार्टर वन के अंदर कंपनी के रिजल्ट काफ़ी डिसअपॉइंटिंग रहा है। स्टॉक में लगभग टेन परसेंट की गिरावट देखी गई। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दो दिन से रेड कैंडल्स बन रहे हैं। तो रिजल्ट में क्या इश्यूज रहे हैं, क्या प्रॉब्लम है, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। कंपनी ने यहाँ सारे पॉइंट्स बताए हैं, कुछ एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के पॉइंट्स हैं, कुछ इंटरनल इंपैक्ट है इनके, तो वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। प्लस उसके पहले देखते हैं कि इशू है क्या। अगर आप इनका प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे और इस प्रॉफिट एंड लॉस को अगर आप ईयर ऑन ईयर पे कंपैरिजन देखेंगे तो लगभग 24%, 23.69% की गिरावट देखी गई इनके रेवेन्यू के अंदर। और रेवेन्यू की गिरावट होना देखो किसी भी कंपनी के अंदर अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वॉल्यूम ग्रोथ होती है, जब सेल्स ग्रोथ जब घट जाती है तो ऑफकोर्स वो एक नेगेटिव पॉइंट होता है। ठीक है, देखो हर कंपनी रेगुलरली ग्रोथ नहीं कर सकती, वो समझ में आता है, लेकिन ये ग्रोइंग कंपनी है और इन्होंने काफी बड़े बड़े सी डब्ल्यू I P वगैरह करे हुए हैं, मतलब कैपेक्स करे हुए हैं, तो उससे उम्मीद है कि कंपनी का वॉल्यूम बढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ पे इनका वॉल्यूम घट गया। ठीक है, एक नेगेटिव पॉइंट ये है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी घटा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी घटा है, पहली चीज। दूसरी चीज, इनके मार्जिन भी घट गए, 17% से घट के 12% पे आ गए। ठीक है, तो ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। अगर इनका रेवेन्यू बढ़ता और मार्जिन घट जाते तो भी रिजल्ट मुझे बिल्कुल ठीक लगता, बुरा नहीं लगता। रीजन बीइंग कि कंपनी के प्रोडक्ट की डिमांड है, जो भी ये प्रोडक्ट वॉल्यूम बना रहे हैं वो सेल हो रहा है मार्केट में, और जो मार्जिन है हो सकता है वो प्राइस इंक्रीज की वजह से इंपैक्टेड हो या किसी और रीजन की वजह से, वो बाद में कहीं ना कहीं आने वाले सालों में या क्वार्टर्स के अंदर इंप्रूव हो जाते हैं। बट यहाँ पे इनके मार्जिन भी इंपैक्टेड है, इनका प्रॉफिट ऑफकोर्स आप देख ही रहे हैं 114 करोड़ पे आ गया। अगर आप इसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो 50% से ज़्यादा की गिरावट है, ईयर ऑन ईयर लगभग 73% की गिरावट है। ठीक है, तो ये एक खराब रिजल्ट है। और जो पॉइंट्स कंपनी ने अपनी तरफ से बताए हैं वो मैं आपको बताता हूँ। इनके तीन तरीके के बिजनेसेस हैं और तीनों बिजनेसेस के का पॉइंट उन्होंने शेयर किया हुआ है। एक इनका माइनिंग केमिकल का बिजनेस है, दूसरा इनका फार्मा का बिजनेस है और जो थर्ड है वो है फर्टिलाइजर्स का बिजनेस। माइनिंग कैटेगरी के अंदर कंपनी ने यही बताया कि जो ट्रेंड है, की मार्केट इंडिकेटर्स के जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव देखने को मिले हैं। सीमेंट और स्टील प्रोडक्शन अच्छी रही है, 11 टू 14% की उसमें ग्रोथ देखने को मिली है, लेकिन ये सेक्टर की ग्रोथ है। ठीक है, कंपनी के बिजनेस ग्रोथ की बात करें तो जो इनका टोटल अमोनियम नाइट्राइट का बिजनेस है उसमें 15% की year on year D growth देखने को मिली है। ठीक है, तो ये डी ग्रोथ यहाँ पे कंपनी ने दिखाई है 15% की, पहला इंपैक्ट ये है। दूसरा इंपैक्ट रशिया की तरफ से एक एफ जी ए एन नाम का केमिकल है जो कि सॉर्ट ऑफ सब्स्टिट्यूट आप कह सकते हो टोटल अमोनियम नाइट्राइट का, तो उसी के आने की वजह से, डंप होने की वजह से एडवर्स प्राइस फ्लक्चुएशंस रही टोटल अमोनियम नाइट्राइट में। रशिया यूक्रेन वॉर हुआ, रशिया का जो मटेरियल है काफी कंट्रीज ने अपने इंपोर्ट करने बंद कर दिए, रशिया पे सैंक्शंस लगे, तो रशिया और इंडिया के रिलेशनशिप अच्छे हैं तो रशिया ने वो सारा का सारा मटेरियल कहाँ डंप कर दिया, इंडिया में कर दिया। उसकी वजह से इंपैक्ट किसको पड़ा, दीपक फर्टिलाइजर जैसी कंपनीज को। अब ये केमिस्ट्री के एंगल से टी ए और एफ जी एन कैसे कंपनीज यूज करती हैं वो मुझे नहीं पता, बट नेट नेट इस लाइन से क्लियरली ये समझ आता है कि रशिया की डंपिंग की वजह से जो प्राइसेस हैं टोटल अमोनियम नाइट्रेट के, उसमें कहीं ना कहीं नेगेटिव इंपैक्ट रहा है। थर्ड इशू जो कंपनी ने बताया है वो है मानसून, और ऑफकोर्स हम न्यूज़ में सभी देख रहे हैं किस तरीके से ऑल ओवर इंडिया के अंदर मानसून का कितना एक नेगेटिव इंपैक्ट है। ठीक है, काफ़ी जगहों में बाढ़ आ गई है, तो जो फसल जो लोग करते हैं ऑफकोर्स, और जहाँ पे माइनिंग एक्टिविटीज रहती हैं वो सब इंपैक्टेड है, क्योंकि माइनिंग एक्टिविटीज स्टॉप कर दी जाती हैं बरसात के मौसम में, क्योंकि पानी भर जाता है। पानी भरने की वजह से वहाँ पे जो खदानें जो खोदते हैं उसमें लोग मर जाते हैं, इश्यूज हो जाते हैं उसमें काफ़ी सारे, ठीक है। तो इसीलिए माइनिंग एक्टिविटी जो है वो जब तक मानसून रहेगा तब तक बंद रहेगी। और कंपनी ने खुद बताया वो कहीं ना कहीं डिमांड जो है क्वार्टर टू या उसके बाद कहीं पिकअप होगी। तो ये एक बड़ा इंपैक्ट है। क्यू वन में इंपैक्ट काफ़ी बड़ा है, क्यू टू में भी वो इंपैक्ट देखने को मिलेगा। इनके फार्मा बिजनेसेस की बात करें, फार्मा के अंदर इनका नाइट्रिक एसिड का बिजनेस है, उसमें सेवन परसेंट की वॉल्यूम ग्रोथ रही है। और जो इनका एक और आईपीए का जो बिजनेस है उसमें 87% की वॉल्यूम ग्रोथ देखने को मिली है। अब फार्मा बिजनेस कितना कंट्रीब्यूट करता है इनके प्रॉफिट्स में, इनके रेवेन्यू में, वो परसेंटेज इन्होंने यहाँ पे नहीं बताया, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, कुछ मार्जिनल कंट्रीब्यूशन ही होगा इन दोनों केमिकल्स का, अदरवाइज ये रिजल्ट इतना ख़राब नहीं होता, ठीक है। और एक और चीज़ यहाँ इन्होंने बताई है, जो नेगेटिव पॉइंट ये है कि इनका डब्ल्यू एन ए प्लांट है वो शट डाउन रहा है, वो इंपैक्टेड रहा है। जब प्लांट शट डाउन होता है मेंटेनेंस की वजह से या किसी और रीजन की वजह से, तो वहाँ प्रोडक्शन नहीं होती, प्लस फिक्स कॉस्ट आपको पे करनी पड़ती है, वहाँ की लेबर की जो वेजेस होती है वो आपको पे करनी पड़ती है। तो ये डुअल इंपैक्ट रहता है किसी भी प्लांट के बंद होने की वजह से, तो एक इम्पैक्ट ये भी है। दूसरी चीज़, एक अच्छा पॉइंट ये है कि इनके जो टेन स्पेशलिटी प्रोडक्ट्स इन्होंने लॉन्च करे हैं और उसके लिए इनको कमर्शियल ऑर्डर्स भी मिला है इनके फार्मा बिजनेसेस के अंदर। और एक और पॉइंट ये है कि the newly developed electronic IPA, कुछ इन्होंने आईपीए डेवलप करे हैं जिसके अंदर इनको वेरियस इंस्टीट्यूशंस और गवर्नमेंट प्राइवेट एंटिटीज से इनको अप्रूवल्स मिल रहे हैं। तो आने वाले दिनों में यहाँ भी इनको ऑर्डर्स मिलेंगे और वो भी एक अच्छा पॉजिटिव इंपैक्ट इनके रेवेन्यू में देखने को मिलेगा। तो कुछ चीज़ें नेगेटिव हैं, कुछ चीज़ें पॉजिटिव है। देखो जो चीज़ें इनके कंट्रोल में है वो पॉजिटिव देखने को मिल रही हैं। जैसे यहाँ पर ये पॉजिटिव इसीलिए क्योंकि इनके कंट्रोल में है अपने प्रोडक्ट को डेवलप करना, उसको मार्केट करना, ठीक है। जहाँ पर भी ये लोग नई चीज़ डेवलप कर सकते हैं, मार्केट कर सकते हैं, वहाँ पे ये अच्छी ग्रोथ दिखा रहे हैं। लेकिन जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं वहाँ पे इनको काफ़ी इंपैक्ट रहा है एक्सटर्नली। अब बात करते हैं इनके फर्टिलाइजर बिजनेस में, और फर्टिलाइजर के अंदर सबसे बड़ा इंपैक्ट जो है वो है nutrient based subsidy. Nutrient based subsidy का मतलब ये होता है ऐसी सब्सिडी जो गवर्नमेंट देती है कुछ पर्टिकुलर फर्टिलाइजर्स के लिए, और गवर्नमेंट ने क्या किया, वो सब्सिडी को रिवाइज कर दिया और रिवाइज करके कम वो सब्सिडी को घटा दिया। तो जब फर्टिलाइजर की जब मैन्युफैक्चरिंग होती है, जब उसकी प्राइसिंग करी जाती है, तो गवर्नमेंट जो सब्सिडी देती है उसको प्राइसिंग किया जाता है, उससे मैन्युफैक्चर का बेनिफिट होता है और फार्मर्स को भी बेनिफिट होता है। क्यों? क्योंकि फार्मर को पैसा कम देना पड़ता है और मैन्युफैक्चरर्स को वो पैसा जो कम फार्मर से मिलता है वो पैसा गवर्नमेंट दे देती है। लेकिन इस बार ऐसा हुआ कि गवर्नमेंट ने सब्सिडी को घटा दिया, तो ऑफकोर्स ये वो पैसा फार्मर से चार्ज करेंगे, जब फार्मर से चार्ज करेंगे तो इन्फ्लेशनरी इंपैक्ट रहेगा, इन्फ्लेशनरी इंपैक्ट की वजह से डिमांड कम हो जाएगी। तो वो एक इंपैक्ट यहाँ पर रहा है सब्सिडी के कम होने की वजह से। प्लस मानसून का काफ़ी बड़ा इंपैक्ट रहा है, ऑफकोर्स ऑल ओवर इंडिया में हम सभी देख रहे हैं, और मानसून ने पूरी फसलों को ख़राब कर दिया है। काफ़ी सारे खेत जो फसलें थी लगी हुई थी, आपको सबको पता है ऑल ओवर इंडिया में न्यूज़ है, टमाटर के प्राइसेस 200 पर केजी तक पहुंच गए। तो वो एक यही सब है, ठीक है। तो फर्टिलाइजर यूज़ कहाँ होगा जब पानी भर जाएगा खेतों में, तो उसको निकलने का वेट किया जाएगा, उसके बाद में कहीं दोबारा से नई फसल लगेगी, फिर कहीं दोबारा से फर्टिलाइजर की डिमांड बढ़ेगी। तो कहीं ना कहीं देखो क्वार्टर वन खराब रहा है, क्वार्टर टू में भी अभी हम जुलाई में है, जुलाई में इतनी बारिश हो रही है, अगस्त में भी बारिश रहने की उम्मीद है। तो अब वो जो खरीफ क्रॉप्स है वो अब मे भी देखो अब अगस्त में लगेगी, सितंबर में लगेगी, कब लगेगी वो अब आगे देखने को पता चलेगा। But net net impact solid है कंपनी के ऊपर। और कंपनी जैसे मैंने बताया, कंपनी यहाँ पे देखो फार्मर कनेक्ट प्रोग्राम्स करती है, फार्मर्स को एंगेज करती है कुछ बिजनेस प्रोग्राम्स के अंदर, उनको ट्रेनिंग्स देती है, उनको और बेनिफिट्स बताती है फर्टिलाइजर्स के। तो कंपनी के कंट्रोल में है, तो कंपनी अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रही है अपनी सेल्स को बढ़ाने के लिए। लेकिन ऑफकोर्स जैसे मैंने पहले भी बताया एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं वो कंट्रोल के बाहर हैं इनके। और कंपनी उम्मीद कर रही है जो क्यू टू होगा वो मानसून कहीं ना कहीं थोड़ा ठीक होगा, तो इनकी जो डिमांड है फर्टिलाइजर की वहाँ थोड़ी सी पिकअप होगी। और इनका एक और जो ग्रीनफील्ड अमोनिया अपडेट उन्होंने दिया हुआ है कि इनका प्लांट है ये तजोला के अंदर, ये प्लांट इनका टेंथ ऑफ जुलाई को उन्होंने इसकी ट्रायल टेस्टिंग शुरू करी है प्रोडक्शन, और प्रोडक्शन कंप्लीट जब ये हो जाएगी, टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद में ये प्लांट फुल फ्लेज प्रोडक्शन के अंदर आ जाएगा। तो ऑफकोर्स जब ये फुल फ्लेज प्रोडक्शन करेगा अमोनिया की तो डेफिनेटली वो वॉल्यूम इंक्रीज होगा, वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो मार्केट में इनको एक रेवेन्यू जनरेट करने में हेल्प होगी। तो नेट नेट अगर मैं पूरा रिजल्ट समराइज करूं तो समराइज करने में यही है कि एक्सटर्नल फैक्टर्स काफी ज्यादा हैं और इंटरनल फैक्टर्स जितनी भी कंपनी उस पर काम अच्छा कर रही है। बट एक्सटर्नल फैक्टर मुझे लॉन्ग टर्म दिखते हैं। लॉन्ग टर्म से मतलब ये है क्वार्टर वन और क्वार्टर टू, मतलब लगभग छह महीने तक मुझे दिखते हैं। तीन महीने जा चुके हैं, तीन महीने आने वाले भी इंपैक्टेड रहेंगे, क्योंकि मानसून जो है वो अभी जुलाई में तो है ही, जुलाई अब खत्म होने वाला है, जुलाई में मानसून है, प्लस उम्मीद है नेक्स्ट मंथ भी रह सकता है। दूसरी चीज जो रशिया ने डंप किया है अपना केमिकल, I don't know वो अभी और डंप करेंगे या वो मटेरियल उनका डंपिंग खत्म हो गई है, वो आने वाले दिनों में पता चलेगा। तीसरी चीज जो इनके प्लांट शटडाउन रहा है, अब वो प्लांट इनका वापस से स्टार्ट हुआ है नहीं हुआ है वो भी नहीं पता अभी। और चौथी इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है माइनिंग एक्टिविटी। माइनिंग एक्टिविटी भी स्ट्रांगली इंपैक्टेड है मानसून की वजह से। तो नेट नेट देखा जाए तो ये जो रिजल्ट है क्वार्टर वन का, मुझे क्वार्टर टू का रिजल्ट भी कोई खास नजर नहीं आता। ठीक है, ये मेरा अपना व्यू पॉइंट है, मैं गलत हो सकता हूँ, हो सकता है इनका क्वार्टर टू का रिजल्ट बहुत ही आउटस्टैंडिंग आए, लेकिन इन सभी इम्पैक्ट्स को, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट्स को पढ़ने के बाद मुझे लगता है कि क्वार्टर टू भी लगभग नॉर्मल रहेगा। हो सकता है ये क्वार्टर वन से अच्छा है, ठीक है, डेफिनेटली क्वार्टर वन से अच्छा आने की उम्मीद मुझे भी लगती है, लेकिन बहुत आउटस्टैंडिंग ना रहे। ठीक है, इन्होंने लास्ट ईयर 2700 करोड़ की सेल करी थी, हो सकता है फ्लैट रहे, 2700 करोड़ के आसपास रहे या 3000 करोड़ तक भी ये मीट कर जाए उसके अंदर। बट नेट नेट अभी आने वाले जो दो महीने हैं, ऑफकोर्स अभी क्वार्टर क्वार्टर टू के रिजल्ट आने में टाइम है, लगभग वो रिजल्ट अक्टूबर के अंदर आएगा, तब तक मुझे उम्मीद है कि ये प्राइस कहीं ना कहीं साइडवेज रहेगा। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो नोट करने वाली ये है, एफ I S ने अपनी होल्डिंग को रिड्यूस किया है, 19% से रिड्यूस करके 13% पे लेकर के आया, 6% से रिड्यूस कर दिया है। तो काफी सिग्निफिकेंटली एफ I I ने अपनी होल्डिंग्स को यहाँ पे सेल आउट किया है।
तो बात करते हैं इसके टेक्निकल्स की, और टेक्निकल्स में आप अगर नोटिस करेंगे तो प्राइस है यहाँ पे एकदम आके रुक गया है, 540 के लेवल पे अभी यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। और रुक गया इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यह काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, बट ये यहाँ पे मेंटेन होगा सपोर्ट आगे या सपोर्ट टूटेगा वो कुछ कह नहीं सकते। क्यों मैं बताता हूँ आपको, मैं आप, आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूँ पीछे का। आप अगर इसका ये दिसंबर का रिजल्ट देखेंगे तो इसने 181 करोड़ का प्रॉफिट किया था, ऑलमोस्ट पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में यहाँ पे प्रॉफिट डबल किया था, ठीक है। और यहाँ पे जो इसका ये प्राइस है लास्ट, ये देख रहे हो, ये दिसंबर रिजल्ट के बाद का प्राइस है, इसने काफी अच्छे ग्रोथ दिखाई यहाँ पर। प्लस जहाँ पे 90 करोड़ किया था प्राइस यहाँ कंसोलिडेट हो रहा था, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है प्राइस अगर स्टॉक यहाँ पे कहीं इसने अगर रिजल्ट थोड़ा सा खराब आया तो ये यहाँ कंसोलिडेट हो सकता है स्टॉक दोबारा से, ठीक है। ऑफकोर्स सभी कंपनीज के अंदर सेम चीज़ प्ले आउट होती है, जब रिजल्ट खराब आता है तो स्टॉक कंसोलिडेट करता है, क्योंकि ऑलरेडी प्राइस काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है स्टॉक का। आप देख रहे हो कहाँ टॉप बनाया था इसने हज़ार रुपये का, और उसके बाद में ये ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट पे आ गया है स्टॉक, और यहाँ पे ये अपने सपोर्ट के पास है। तो अगर आपका क्वेश्चन होगा कि क्या स्टॉक और गिरेगा, तो बिल्कुल स्टॉक यहाँ से और गिर सकता है, ठीक है। ये आपको लगभग लगभग नहीं तो यहाँ से जो नेक्स्ट सपोर्ट मैं देख पा रहा हूँ उसके अंदर 490 के लेवल्स आपको दिखा सकता है, ठीक है। यहाँ से गिरेगा तो ऑलमोस्ट 10% नीचे और आ सकता है, 490 लेवल ये टच कर सकता है, पहली बात। दूसरी बात, किसी को अगर बल्क पोजीशन बनानी है तो बल्क में ना बनाएं, स्टैगर्ड वे में बाय करें, ठीक है। जैसे मैंने पहले बताया स्टॉक में फंडामेंटली कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम जो है वो सिर्फ अभी एक एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की है, और ये एनवायरनमेंट के इश्यूज जो है शॉर्ट टर्म में रहते हैं, उसके बाद कंपनी लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से अच्छी है, ठीक है। स्टिल आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार सलाह लें, उसके बाद कोई डिसीजन लें। इसके अंदर मेरी तरफ से कोई भी एनकरेजमेंट नहीं है आपको, पहली चीज। दूसरी चीज, इसको मॉनिटर करें कि ये आने वाले 15 दिन के अंदर कैसे ये प्राइस अभी रिएक्ट करता है, यहाँ पे कंसोलिडेट किस तरीके से होता है। कंसोलिडेशन अगर होगा तो आप उसी कंसोलिडेशन में ही अपनी पोजीशंस को बिल्ड करें, क्योंकि ऐसा ना हो आने वाले कुछ दिनों के अंदर स्टॉक प्राइस और नीचे आए और फिर आप यहाँ दोबारा बल्क बाय कर लें, आपको दोबारा से लॉस हो, ठीक है। और जिसने भी ऊपर के भाव में बाय किया हुआ है उनको स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, कंपनी में कोई भी ऐसा इशू नहीं है कि आपके पैसे फंस जाएंगे। प्राइस आपको टेस्ट जरूर करेगा, आपके पेशेंस को जरूर टेस्ट करेगा स्टॉक लॉन्ग टर्म के अंदर, लेकिन जो आपका भाव है वो आ जाएगा। क्योंकि ऑफकोर्स देखो कंपनी अगर ये वाला क्वार्टर में 114 करोड़ कर रही है तो उसका मतलब ये थोड़ी है कि अगले साल अगले क्वार्टर में भी अच्छा नहीं करेगी, ठीक है। तो ऑफकोर्स नेक्स्ट क्वार्टर थोड़ा सा इंपैक्टेड हो सकता है, लेकिन उससे नेक्स्ट क्वार्टर जो आएगा वो बेटर आना चाहिए, ठीक है। ऐसी उम्मीद ही लगा सकते हैं हम। ऑफकोर्स आएगा क्या नहीं आएगा वो तो अब कंपनी का रिजल्ट ही बताएगा, but net net long term perspective से स्टॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पैनिक करने की जरूरत नहीं है आपको। अगर आपका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा, जैसे किसी का कमेंट भी आया था कि मेरा एक्सपोजर काफ़ी ज़्यादा है, तो आप अपनी पोजीशंस को उसमें ट्रिम कर सकते हैं, क्योंकि मैंने भी अपनी पोजीशन को थोड़ा सा ट्रिम किया है, मेरा भी एक्सपोजर काफ़ी ज़्यादा था स्टॉक के अंदर, और ये स्टॉक हमेशा मेरी वॉच लिस्ट में रहता है, तो मैं इसको ऑफकोर्स आगे जाके इसको वॉच करने वाला हूँ। अगर कहीं सस्ते भाव में मुझे मिलेगा तो मैं भी इसको थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेट करूंगा। क्यों? क्योंकि स्टॉक का पी जो है वो कम है, सेवन पॉइंट सेवन वन का है जैसे हमने डिस्कस किया, और ऑफकोर्स जब प्रॉफिट घटते हैं तो पी बढ़ जाता है, ठीक है।
और प्राइस घटता है तो पी वहां पे भी घटता है। तो ये एक रिलेशनशिप है, वो मैं आपको टेक्निकलिटीज में नहीं लेके जाऊंगा इसको अकाउंटिंग की, बट नेट नेट अभी भी सेवन के पी पर है और अगर प्राइस और घटेगा तो पी नीचे आएगा और स्टॉक बहुत तेजी से मूव करता है। ये हमने पीछे के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये यहाँ से यहाँ तक देख रहे हो, तीन तीन महीने के अंदर स्टॉक अपना एक टॉप बना देता है, फिर नीचे आता है। तो नेट नेट कंसोलिडेशन होगा। आप इसके प्राइस एक्शन को मेटिकुलसली आप इसको वॉच करें कि ये किस तरीके से मूव कर रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज, बल्क बाय ना करें। तीसरी चीज, किसी का अगर बल्क में यहाँ पे किसी ने खरीदा हुआ है, बड़ी पोजीशन से बड़ा एक्सपोजर है, तो आपको पैनिक नहीं करना चाहिए, ठीक है। और किसी को अगर बहुत ज्यादा डर भी लगता है कि नहीं मेरे को लॉस हो रहा है, तो आप अपनी पोजीशन को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई कर लें। bullrun का टाइम है, मार्केट में सेंटिमेंट्स अच्छे हैं, आपको कोई और अपॉर्चुनिटी भी मिल जाएगी। केमिकल सेक्टर थोड़ा इंपैक्टेड है, अभी एसआईएफ का रिजल्ट आया था, उसमें भी रिजल्ट कोई खास नहीं था, वो भी डिसअपॉइंटिंग रिजल्ट था मार्केट के लिए। तो नेट नेट कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम सिर्फ और सिर्फ जो इनका क्वार्टर का रिजल्ट आया उसी में है और थोड़ा सा नीचे आने की उम्मीद है। प्राइस बिल्कुल वीक है, 200 day moving average, 100 day moving average सभी के नीचे है प्राइस, ठीक है। प्राइस थोड़ा सा गिरने के चांसेस मुझे लगते हैं, लेकिन वही वाली बात है, गारंटी यहाँ पे स्टॉक मार्केट में किसी चीज़ की नहीं है। कंपनी आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म करेगी, हाँ बिल्कुल मुझे उम्मीद है कंपनी आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म करेगी। उसका क्लियर रीजन है, जितने भी इन्होंने ये कैश इन वर्किंग कैपिटल आप देख रहे हो, ठीक है, ये कैश इन वर्किंग कैपिटल जो है अभी इनके सी डब्ल्यू I P जो है फिक्स एसेट्स के अंदर सिग्निफिकेंटली ऐड नहीं हुए, देख रहे हो तीन हजार करोड़ यहाँ पे खर्च किए हुए हैं, दो हजार चार सौ करोड़ यहाँ खर्च किए हुए हैं। तो ऑफकोर्स ये एसेट्स यहाँ पे कहीं बाईस सौ करोड़ से बढ़ के पाँच छः सात हजार करोड़ हो जाना चाहिए था। वो क्यों नहीं हुआ? वो इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि प्लांट बनने में टाइम लगता है, प्लांट बनता है उसके बाद में फिर प्रोडक्शन में उसके अंदर ट्रायल रन होते हैं, ट्रायल के बाद में फिर प्रोडक्शन स्टार्ट होती है, तब वो कमर्शियली स्टार्ट होने के बाद यहाँ पे बैलेंस शीट में ऐड होता है। तो उम्मीद है तो ये वाला प्लांट इन्होंने स्टार्ट किया है यहाँ पर, ये आपको सी डब्ल्यू I P से निकल करके फिक्स एसेट्स में देखने को मिलेगा, ये नंबर्स बढ़ जाएंगे नेक्स्ट जब इनकी हाफ ईयर की जब बैलेंस शीट हम रिव्यू करेंगे उस टाइम पर। तो इसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे जरूर कमेंट्स में पूछें। और टेक्निकली अगर मैं आपको एक और चीज़ बताऊं तो देखो इसमें हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है इस तरीके से, ठीक है। ये इसका हेड है, ये यहाँ पे कहीं इसकी नेक है और ये एक और इसका शोल्डर है, तो पैटर्न बन रहा है, ये इसकी नेक लाइन है। तो अगर ये कहीं ना कहीं स्टॉक यहाँ से अगर नीचे आता है थोड़ा सा तो कहीं ना कहीं वापस जाएगा, और यहाँ से अगर ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकलेगा तो वो हम आगे फ्यूचर में जरूर डिस्कस करेंगे। मैं आपको अपडेट देता रहूंगा स्टॉक के टेक्निकल्स के। बट करंट सिनेरियो को देखते हुए अभी जो है आप बल्क पोजीशन बनाने से बचें और स्टैगर्ड में बाय करें। स्टॉक अच्छा है, अच्छे पीई पे अवेलेबल है, और अगर पोजीशन बनाए तो लॉन्ग टर्म के लिए बनाए, शॉर्ट टर्म के पोजीशंस कोई भी इसमें ना बनाए। शॉर्ट टर्म के एंगल से जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के जितने भी ये सिनेरियोस हैं किस तरीके से प्ले आउट करेंगे वो आपको नहीं पता। ऑफकोर्स ये सारी चीजें आने वाले एक साल, दो साल, तीन साल के अंदर तो इंप्रूव होंगी ही होंगी, अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, लेकिन शॉर्ट टर्म में तीन महीने, छह महीने, सात महीने, दस महीने किसी का व्यू है तो वो स्टॉक के अंदर एंट्री ना ले, ठीक है। तो नेट नेट यही पूरा एनालिसिस। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें, आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, और मेरे चैनल पर आपको और भी सारी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन सभी वीडियोस को भी जरूर देखें। मैंने डिटेल में सब स्टॉक्स कवर किए हुए हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.